पुन्देर खंड की खर्ति को एस्प्रेथ वेकार एक पहार देते हुए पुत्तर वेक के सामसत्य नाथे मुझे विशेश खुशी मिल रही है मॉन्टाज में ये वीडियो देखी आपने ये वीडियो है अभी हाल ही में परदान मंत्री मोदी जी ने जो बुंदेल खंड एक्सप्रेस में का उद्गाटन किया था उस वाईवे की आज समझे कितनी जल्दी में हमारे परदान मंत्री रहते हैं कि रोड अभी पूरी तरीके से बना भी नहीं था जिस दिन पीए मोदी नेगुरेशन कर रहे थे उसी दिन अखिले सियाद हमने एक वीडियो ट्वीट की थी और कहा था कि अभी अधूरा है हाईवे और मोदी जी उसका इनगुरेशन करने चले गए मतलब अपना नाम कमाने के लिए या अपनी वावा ही लूटने के लिए इतने उत्तेजित रहते हैं कि अधूरे काम का ही उत्वाटन कर दिया उसका नतीजा यह हो रहा है कि जगह जगह से वो हाईवे रोड टूट रहा है लगातार उसकी वीडियोज वाइरल हो रही है वो सारी वीडियोज दिखाऊंगा किस तरीके से मोधी जी ने लोगों के साथ जनता के साथ विश्वास घात किया है और उनको मोध के मूँ में धके लिया आप सोचिए जो कच्छा रोड है जो बीच में से 10 राजरासी बारिस प कहा है मोधी जी आपने जिस बुंदेल खंड एक्स्प्रेसिव का उद्गाटन किया वो पांस दिन के अंदर पाताल में पहुच गया देश को बताईए किसने फिरी की रेवडी खाईए यहीं पर परदान मंत्री मोधी जी ने कहा था कि रेवडी कल्चर जो है फिरी वाला उससे बच कर रहना चाहिए लेकिन मोधी जी इतने आतूर थे इतने उत्सुक थे कि उन्होंने अधूरे रोड का ही उद्गाटन कर दिया और अब जो तस्वीरे आ रही है वो बहुत खतरना के यह देखिए किस तरीके से रोड टूटा हुआ है और अब देखिए और नफ्रत फिलाने वालों में फर्क समझना होगा यह दूबयर को लेकर इन्होंने कहा था जिस तरीके से जूबयर इनकी इनको एक्सपोस करते आये हैं उससे यह बहुत आहत हैं और लगातार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं उनके खिलाफ सारी एकस्पॉर invaluable करती और यह पर कारवाई करने से रोक लगा दी उसके बाद ये बिल बिलाए हुए ये देखिए 15,000 करोड की लागस से बना एक्सप्रेस वे अगर बरसात के पांच दिन भी ना जहल सके तो उसकी गुड़ुमत्ता पर गंबीर पर खड़े होते हैं इस प्रोजेक्ट के मुखिया संबंद इंजीनियर और जिम्मेदार कंपणियों को ततकाल तलब कर उन पर कड़ी कारवाई सुनिश्चित करनी होगी आप समझ ये कि 4-5 दिन की बारिस में ही रोड की ये हालत है जगा जगा से तूट रहा है कहीं जगा से खवर आईए कि जो हाईवे बना था वो जिस तरीके से त देखिए जिस तरीके से रवी किशन संसद में पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पर बहुश करने के लिए मांग करते हैं उस पर वरुन ग्रोवर जो कोमेडिया ने उन्होंने तंज किया है खुद की चार ओलादें चार बच्चे हैं और यह जो हैं पॉपुलेशन कंट्रोल की कि आए किस तरीदेगे विग्यापनों का खर्च 911 करोड नेया हवाई जाज 8400 करोड पुंजी पती मित्रों के टेक्स में छूट 145,000 करोड साल लेकिन सरकार के पास बुजूर्गों को रेल टिकेट में छूट देने के लिए 1500 करोड नहीं है मित्रों के लिए तारे तक तो यह सारी खबरें हैं कि किस तरीके से आज देश क्याल और यह देखिए सिम्रतिरानी के रिष्टेदार जो है वो इल्लीगल तरीके से गोव में एक बार चला रहे थे देखिए सिम्रतिरानी जी देख जानना चाहता है कि क्या आपकी बेटी ने फरजी वाड़ा कर एक मरह गोवा में जिसके बाद इनकी पोल खुल गई है और रविष कुमार ने ट्विट किया है एडी जी नमामी गंगे में भारी बिरस्टा चार ओर आ है महारेट करने कब जा रहे हो मा गंगा का सवाल है जिस तरीके किसे से विवरक्षी नहताओ को लगाता है टार्गेट किया जा रहा है इडीप से डराय धमकाय जा रहा है उस पर रविष कुमार ने तंज किया है जेल से चूटने के बाद मुहम्मद जुबेर बोले मैं अपना काम वैसे ही करूँगा जैसे मैं करता था तो जुबेर के होसले अभी भी बने हुए हैं हिम्मत नहीं आ रहे हैं यह दे तरीके से बुजूर्गों का जो कंशेशन था वो खत्म कर दिया गया है उसके बाद आप अंदाज लगा सकते ही देखिए देश की महिला बाल कल्यान मंत्री का परिवार अभे तरीके से गोवा में बार मदिराल्य चला रहा है मोदी जी मेडम पर कारवाई भले ही न करिए पर नोटिस देने वाले कमिशनर पर गाज मत गिराना जिस तरीके से मोदी सरकार लगातार करती है यह कोई अपसर अगर अपनी मानदारी से काम भी करता है तो उस पर भी गाज गिरा दी जाती है इसलिए जो दिपक शर्माय पत्रकार उन्होंने तंज किया है और यह देखि है और त्यारोप लगा रहे हैं ओर यह देखिए अडानी ने एशबियाई से मांगा 14000 करोड करोड का लोन पहले से 22 राइक कर्ज है देखिया अडानी पहले दीए नहीं है और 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 एश्बियाई से और जो है पैसो की मांग कर रहे हैं और यह सब क्या होगा आखिर में आ रहा है उसमें भी गरीबों का पेशा लगा हुआ है जिस तरीके से बीजेपी सरकार मोधी लगातार संसद में दावा करते आए कि हमने फिरी में वेक्सिन दी फिरी में रासंकिट विजुआई फिरी में जंता को हमने चीजे मुईया कराई उसी पर मनो जाने संसद में मोधी पर निसाना साधाय का है कि आप फिरी में कुछ नहीं दे रहे हैं ये जंगता के टेक्सों का पेसा है और देखिए आर जेडी ने ट्विट किया चुपचाप महंगा आना डीजल पेट्रोल गेस तेल दूल्द खरीदते रहो वरना मुसल्मानों का राज आ जाएगा तो ये आ जिस तरीके से देखिए जिस तरीके से देश के लोगों में भ्रह्मप फिलाए गया कि अगर आप जो है मोधी चले गे तो मुसल्मानों का राज आ जाएगा उसके बदले आपको चाहे तेल महंगा मिले, दूद महंगा मिले, गेस महंगा मिले, साइकल महंगी मिले, वो सब चुपचाब खरीते रहे, क्योंकि मुसल्मान आ जाएंगे, ये देखिए, अब बांदा और इटाओं में धसा बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे लगता है, 2024 में मोदी जी विदाई के पहले ही, पूरा एक्सप्रेस वे पाताल में समझ आएगा, श्री निवास ने ट्वीट के आई देगे, आप खबर आ रहे हैं कि बांदा और इटाओं में भी ये एक्सप्रेस वे धस गया है, तो इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं, इसमें कितना बड़ा फर्जी वाड़ा हुआ होगा, और मोदी जी ने कितनी जल्दी मचाई कि उसका उद्गातन कर दिया, आप सोची अगर इस पर आवज ही शुरू हो जाती और लोग जो है आने जाने लगते, कितने एक्सिडेंट होते हैं, कितने लोगों की जान जाती, उनके पास विदायकों को रिजोर्ट ले जाने के लिए पैसे हैं, लेकिन बुजर्गों को रेल टिकिट पर रियाद देने के लिए पैसे नहीं है, रेलों का चोधरी कांग्रेस तो जिस तरीके से बुजुर्गों की जो कंशेशन काटा गया है उस पर लोग टुवीट कर रहे हैं और ये देखी आपके बच्चे लूलू मोल में हनुमान चालीसा पड़ रहे हैं और उनके बच्चे गोवा में फर्जी बार लाइसंस बनवा कर बार चल वाड़ा करके वो बार चला रहे थे गोवा में लेकिन उन पर कारवाई नहीं होगी जो अधिकारी ये कमिशनर हैं उन पर कारवाई हो सकती है वो बात लगे हैं और ये देखिए और ये देखिए जस्तिसीजी रमन्ना ने एक बार फिल मीडिया पर बड़ा हमला किया है ये ये हालात हैं तो ये सारी बड़ी खबरेतिक इस तरीके से जो बुंदेल खंड का एक्स्प्रेस्व का उद्गाटन किया था अब वो जगा जगा से तूटना शुरू हो चुका है तमाम खबरेसी आ रही हैं तमाम वीडियो देसी आ रही है परदान मंत्री मोधी जी ने उसका घाटन तो कर दिया था लेकिन वो पूरा बना तक नहीं था तो अब जिस तरीके से वहां से वीडियो जारे ये रोट तूटने की क्या उसके बाद उसकी जाच होगी और जिसके अंडर में वो बना क्या उनको जेल भेजा जाएगा इस वीडियो पर आपकी क्या राय आप अपनी राय जरूर जीजिए शुकरिया